प्यारे बच्चों, मैं मंजू शर्मा आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज संस्कृत में हम पाठ सात करेंगे, जिसका नाम है Pratham Purush तीनों लिंगों में। बच्चों, सबसे पहले एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, इसके अर्थ को समझते हैं। एक वचन का अर्थ होता है एक वस्तु या एक प्राणी, द्विवचन का अर्थ होता है दो वस्तुएँ या दो प्राणी, बहुवचन का अर्थ होता है तीन या तीन से अधिक वस्तुएँ या कोई प्राणी। पुल्लिंग शब्द जैसे बालकः एक बालक, बालकौ दो बालक, बालकः अनेक बालक। बालकः एक बालक, इसके लिए अगर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम बालका की जगह क्या लिखेंगे? स। स का अर्थ होता है वह। बालकौ के लिए हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो वहाँ लिखेंगे हम तौ, जिसका अर्थ होता है वे दोनों। बालकः के लिए जब हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे ते, जिसका अर्थ होता है वे सब। स मतलब वह, तौ मतलब वे दो, ते मतलब वे सब। इसके बाद स्त्रीलिंग शब्द में जैसे बालिका एक लड़की, बालिके दो लड़कियाँ, बालिका अनेक लड़कियाँ। इसके लिए अगर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो बालिका के स्थान पर लिखेंगे सा, बालिके दो लड़कियों के स्थान पर लिखेंगे ते, बालिका अनेक लड़कियाँ, यहाँ पर सर्वनाम शब्द लिखेंगे ताहा। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द के बाद अब हम नपुंसकलिंग के बारे में पढ़ेंगे। पुस्तकम का अर्थ होता है एक पुस्तक, पुस्तकें मतलब दो पुस्तकें, पुस्तकानि मतलब अनेक पुस्तकें। अगर हम पुस्तम पुस्तकम के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो वहाँ हम लिखेंगे तत्। पुस्तके के स्थान पर सर्वनाम का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे ते, और पुस्तकानि के स्थान पर अगर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो वहाँ लिखेंगे तानी। तत् मतलब वह, ते मतलब वे दो, तानी मतलब वे सब। इसके बाद सबसे पहले पुल्लिंग शब्दों का हिंदी में अनुवाद और उसके साथ ही सर्वनाम शब्दों का हिंदी में अनुवाद सीखेंगे। सबसे पहले है छात्रः पढ़ती। अब यहाँ पर आपको एक छात्र पढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए, छात्र का अर्थ होता है एक छात्र, पठती मतलब पढ़ता है। छात्र के स्थान पर अगर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे स पठती। स का अर्थ होता है वह, पठती मतलब पढ़ता है।
इसके बाद अश्वौ धावतः। अश्वौ एक पुल्लिंग शब्द है। अश्वौ का मतलब होता है दो घोड़े, धावत दौड़ते हैं। अगर हम अश्वौ के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे तौ धावत, वे दो दौड़ते हैं। अश्वौ धावत, दो घोड़े दौड़ते हैं। तौ धावत, वे दो दौड़ते हैं। इसके बाद मयूराः नृत्यन्ति, अनेक मोर नाचते हैं। मयूरा के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे ते नृत्यन्ति, वे सब नाचते हैं। मयूराः नृत्यन्ति, अनेक मोर नाचते हैं। ते नृत्यन्ति, वे सब नाचते हैं। पुल्लिंग शब्दों के बाद अब स्त्रीलिंग शब्दों का हिंदी में अनुवाद सीखेंगे और इसके साथ ही स्त्रीलिंग में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग कैसे करते हैं वो भी सीखेंगे। देखिए, सबसे पहले है बालिका धावती, एक लड़की दौड़ती है। बालिका के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो लिखेंगे सा धावती, वह दौड़ती है। इसके बाद महिले नृत्यत, महिले मतलब दो महिलाएँ नृत्यत नाचती हैं। दो महिलाओं के लिए अगर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे ते नृत्यत, वे दो नाचती हैं। इसके बाद कोकिलाः गायन्ति, अनेक कोयलें गाती हैं। अगर कोकिला के स्थान पर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे ता गायन्ति, वे सब गाती हैं। इसके बाद नपुंसकलिंग शब्दों का प्रयोग करते हुए उनके साथ सर्वनाम शब्दों का प्रयोग भी सीखेंगे और उनका अनुवाद भी सीखेंगे। देखिए, सबसे पहले हमें कमल का चित्र दिखाई दे रहा है तो वाक्य है कमलम विकसति, एक कमल खिलता है। कमलम के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे तत् विकसति, वह खिलता है। इसके बाद पत्रे पतत, दो पत्ते गिरते हैं। पत्रे के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो लिखेंगे ते पतत, वे दो गिरते हैं। इसके बाद गृहाणि सन्ति, अनेक घर हैं। अनेक घर के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे तानी सन्ति, वे सब हैं।
पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग शब्दों के बाद अब मिश्रित लिंग प्रयोग सीखेंगे। मिश्रित का अर्थ है जिसमें कुछ पुल्लिंग होंगे, कुछ स्त्रीलिंग शब्द होंगे और कुछ नपुंसकलिंग शब्द होंगे। देखिए, सबसे पहले है सिंगौ गर्जत। सिंगौ का अर्थ है दो शेर, गर्जत दहाड़ते हैं। सिंगौ के स्थान पर सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे तऊ गर्जत, वे दो दहाड़ते हैं। इसके बाद अजह चरंती। अजह एक स्त्रीलिंग शब्द है। अजा का अर्थ होता है अनेक बकरियां, चरंती मतलब चरती हैं। ता चरंती, वे सब चरती हैं। इसके बाद है नेत्रे स्तः, दो आंखें हैं। नेत्र एक नपुंसकलिंग शब्द है, इसलिए नेत्र के स्थान पर नेत्रे द्विवचन, इसके स्थान पर अगर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे ते स्तः, वे दो हैं। नेत्रे स्तः, दो आंखें हैं। ते स्त, वे दो हैं। इसके बाद मृगः धावंती। मृगः एक पुल्लिंग शब्द है और ये बहुवचन में है। मृगः का अर्थ होता है अनेक हिरण, धावंती दौड़ते हैं। मृगः धावंती, अनेक हिरण दौड़ते हैं। मृगा के स्थान पर अगर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे ते धावंती, वे सब दौड़ते हैं। इसके बाद है नदी प्रवहती। नदी एक स्त्रीलिंग शब्द है। नदी का अर्थ होता है एक नदी, प्रवहती बहती है। नदी के स्थान पर अगर हम सर्वनाम शब्द का प्रयोग करेंगे तो हम लिखेंगे सा प्रवहती, वह बहती है। इसके बाद चक्रम भ्रमति। चक्रम एक नपुंसकलिंग शब्द है। चक्रम का अर्थ होता है एक पहिया, भ्रमति घूमता है। चक्रम भ्रमति, एक पहिया घूमता है। तत् भ्रमति, वह घूमता है। बच्चों, इसके बाद हम शब्दार्थ करेंगे। देखिए, अश्वौ का अर्थ होता है दो घोड़े, महिले दो महिलाएं, नृत्यतः दो नाचती हैं, प्रवहती बहती है, स्तः दो हैं, अजः बकरियां, गृहाणि अनेक घर, मयूरः अनेक मोर, विकसति खिलता है, नदी नदी, चक्रम पहिया, संति अनेक हैं, भ्रमति घूमता है।
आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ रहेंगे। धन्यवाद।